हाँ जी, हम पढ़ रहे थे लॉस ऑफ स्टॉक, उसमें मैंने आपको दो क्वेश्चंस करने के लिए दिए थे, अनसॉल्व क्वेश्चन थे फर्स्ट और सेकंड। आप लोगों की अग्नि परीक्षा थी कि आप लोगों ने क्या पढ़ा है, ठीक है जी। मैंने कहा था कि फर्स्ट तो हो जाएगा, सेकंड देखना ट्राई करना, शायद मेरे ये वर्ड ही तुमको हिट कर गए, ठीक है ना। हाँ, यहीं पे हमारा कॉन्फिडेंस लूज हो गया कि अच्छा सर ने भी बोला था देख लेना, हाँ, वरना तो अगर मैं बोलता नहीं करके लेके आना है तो करके लाते, कैसे भी मिलाओ, है ना, कैसे भी करो लेकिन करके लेकर आना है। तो आप इधर उधर शायद कुछ गुणा भाग जोड़ घटाना कुछ करते, है ना। हाँ, फिर कहते हैं हाँ इधर जोड़ा घटाया गुणा भाग किया, है ना। अच्छा, आपने मन मन को शांति दी कि क्वेश्चन गलत है। हाँ, आपने ये भी तो बोला था कि आंसर अलग आ सकता है, तो हमने कहा चलो ठीक है, हमने जो किया वही सही है। अब सुनो, चलो कोई ना, फर्स्ट आपने किया एक, आपका आंसर भी मैच हो गया, वेरी गुड। देखो, from the following information calculate the amount of claim of loss of stock with the insurance company. ये मैं लिखवा के नहीं करवा रहा हूँ, ये आपको ऐसे ही शो कर देता हूँ क्योंकि आप सबका सही है आंसर। इसमें परचेजेस सेल्स पहले प्रीवियस ईयर का दे रखा है, परचेजेस सेल्स फिर करंट ईयर का दे रखा है, स्टॉक एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस मतलब पिछले साल का ओपनिंग स्टॉक दे रखा है, और एक जनवरी दो हज़ार बाईस मतलब करंट ईयर का ओपनिंग बोल दो या प्रीवियस ईयर का क्लोजिंग बोल दो। क्वेश्चन की खास बात क्या थी, परचेज प्राइस बीस परसेंट से बढ़ रहा है, सेलिंग प्राइस दस परसेंट से बढ़ रहा है, सेल्वेज स्टॉक कितना है बीस हजार रुपये आपने बचा लिया, और इंश्योरेंस पॉलिसी आपने ले रखा है one forty eight seven fifty. तो दो खास बात थी, परचेज प्राइस बढ़ा और सेलिंग प्राइस भी बढ़ा। ऐसा सेम क्वेश्चन था, सेम नहीं कहूंगा लेकिन हाँ ऑलमोस्ट इसी पैटर्न पे था। इलस्ट्रेशन नंबर वन, जहां पे परचेज प्राइस भी बढ़ रहा था और सेल प्राइस भी बढ़ रहा था। क्या हमने वहां पे जीपी रेट रिवाइज की थी? नो। जीपी रेट रिवाइज क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि परचेज कॉस्ट भी बदल रही है। इसलिए अब हमने कहा कि मैंने कहा देखो हमारी पहली स्टेप होती है स्टेप वन जीपी रेट, इसमें तो कोई प्रॉब्लम है नहीं, पिछले साल के डेटा हमको दे रखे हैं, ओपनिंग स्टॉक है, परचेजेज है, सेल्स है, क्लोजिंग स्टॉक है, तो हमने बैलेंसिंग फिगर में जीपी फाइंड आउट कर लिया और जीपी रेट फाइंड आउट कर ली ट्वेंटी फाइव परसेंट, कोई दिक्कत ही नहीं था। फिर हमने स्टेप नंबर टू किया, stock on the date of fire, memorandum trading account बनेगा। इससे मुझे क्या करना होगा, आग लगने की डेट को, जो भी हाँ अगर कोई क्लास आज ले रहा है, आग लगने की डेट को मुझे स्टॉक का पता करना था। अब वो कैसे पता किया, मैंने कहा अच्छा जी इस साल की शुरुआत से हम ट्रेडिंग अकाउंट के डेटा लिखना स्टार्ट करते हैं। मैं कहा ओपनिंग स्टॉक कितना है, एक लाख पचास हजार। अब एक बात बताओ, इसकी शेप अपन ने ट्रेडिंग अकाउंट दे रखी है, जरूरी थोड़ी ट्रेडिंग अकाउंट दें, वर्किंग भी तो बना सकते हैं, ओपनिंग इतना था, परचेज इतना है वगैरह वगैरह, वो भी हो सकता है, बट ठीक है तरीके से आ जाए, शो हो जाए, इसलिए अपन क्या दिया, इसका शेप ट्रेडिंग अकाउंट दे दिया। कहीं लिखा हुआ थोड़ी कि ट्रेडिंग अकाउंट बनाओ, नो। ओके, तो ओपनिंग स्टॉक एक पचास, जो पिछले बार का क्लोजिंग था इस बार ओपनिंग हो गया। परचेजेस हमको दे रखी है आठ लाख रुपए की, हमने इस बार माल कितने का खरीदा है, आठ लाख। लेकिन मैंने क्या कहा था, आपको सिखाया था, मैं कहा देखो जीपी रेट कौन सी वाली है अपने पास, पिछले साल के, जब सेल्स प्राइस नहीं बढ़ा था और परचेज प्राइस नहीं बढ़ा था, तब हम कमाते कितना थे, पच्चीस परसेंट अपनी सेल्स पे।
तो अभी भी हमको वही चीज कंसिडर करनी है कि अगर सेलिंग परचेज प्राइस और सेलिंग प्राइस ना बढ़ा होता तो परचेज और सेल का वैल्यू कितना होता। आठ लाख रुपए है, कैसे? बीस परसेंट बढ़ने के बाद। तो अगर मान लो पिछली बार अगर मैं सौ का माल खरीदता था, इसका मतलब इस बार कितने का खरीद रहा हूँ, एक सौ बीस का खरीद रहा हूँ। तो अगर ये एक सौ बीस में ना खरीद के अगर ये सौ में ही खरीदा जाता तो कितना कॉस्ट हमको पड़ता, छह लाख छियासठ हजार छह सौ सड़सठ, बोले तो six lakh sixty six thousand six hundred sixty seven. Clear है? ओके लीजिए, वो क्लियर हुआ, बीस परसेंट माइनस नहीं करना है, हाँ, divide by one twenty into hundred. अच्छा सेल प्राइस, सेल इस बार आ, कितनी की हुई है, नौ लाख नब्बे हजार, दस परसेंट बढ़ने के बाद, दस परसेंट बढ़ने के बाद अगर ये दस परसेंट सेलिंग प्राइस में इंक्रीज ना होता तो हमारी सेल कितनी होती, नौ लाख। इसलिए मैंने यहाँ पे लिख दिया एज पर, ये जो मैं बना रहा हूँ ट्रेडिंग अकाउंट किसके according, as per last year prices. क्या आपने भी लिखा है यहाँ पर? नहीं लिखा है तो लिख लेना, as per last year prices, ठीक है जी। और हम अगर एक ही पेन से सॉल्व करके आएंगे इंटर में तो ऑब्वियसली फिर इसको क्या कर देना, अंडरलाइन करके आना, ताकि सामने वाला कोई कंफ्यूजन का काम ही ना रहे, ठीक है जी, as per last year prices. Okay, अब सेल्स और परचेज हमने किसके अकॉर्डिंग कर दी है, प्रीवियस ईयर के अकॉर्डिंग कर दी है। तो अब जीपी रेट भी हम प्रीवियस ईयर का यूज कर पाएंगे, यस। तो सेल्स पे मैंने प्रीवियस ईयर का जीपी रेट यूज किया और बैलेंसिंग फिगर में आ गया क्या, stock on the date of fire, कि आग लगने की डेट को स्टॉक कितना था। अगर अगर परचेज एक सौ बीस की ना होके कितने की होती, सौ की होती, लेकिन एक्चुअली तो परचेज सौ रुपए में नहीं हुई है, एक सौ बीस रुपए में हुई है, मतलब बीस परसेंट ज्यादा हुई है। तो हमारे पास स्टॉक जो गोडाउन में पड़ा है वो भी कितने का होगा, बीस परसेंट ज्यादा वर्थ रखता है कि नहीं रखता है? यस सर, बीस परसेंट ज्यादा पैसा खर्च हुआ है। तो एक लाख इकतालीस हजार छह सौ सड़सठ में बीस परसेंट बढ़ा दो, मैंने क्या कर दिया, इंटू वन ट्वेंटी परसेंट, एक ही तो बात है, प्लस ट्वेंटी परसेंट करो या इंटू वन ट्वेंटी परसेंट करो, बात एक ही है, ठीक है जी। एक लाख सत्तर हजार का स्टॉक मेरे गोडाउन में पड़ा था, जिसमें से बीस हजार रुपए का मैंने बचा लिया, सेल्वेज कर लिया भागदौड़ करके। नुकसान कितने का हो गया, डेढ़ लाख रुपए का। पॉलिसी ले रखा था मैंने एक अड़तालीस सात सौ पचास, गोडाउन में मेरे स्टॉक कितना था एक लाख सत्तर हजार, एक सत्तर से कम का पॉलिसी करवा रखा है कि नहीं करवा रखा है, तो क्लेम भी कम मिलेगा कि नहीं मिलेगा? यस, एक सत्तर का स्टॉक है तो भाई साहब एक सत्तर का पॉलिसी होना चाहिए था। अब एवरेज क्लोज अप्लाई हो जाएगा और आपको क्लेम मिलेगा कम, एक लाख इकहत्तर हजार दो सौ पचास, प्रोपोर्शनेटली क्लेम का अमाउंट कम हो जाएगा। क्लियर है वाली चीज? वेरी गुड, सबने ट्राई किया और सबका हाँ सही भी था, जिसने भी ट्राई किया, काफी लोगों ने ट्राई कर लिया, किसने ट्राई नहीं किया? एक दो तीन चार, हाँ तो है ना, करें ट्राई। आज कैसे नहीं किया? पहले तो आगे, मैं तो सोचा था करके ले आएगा आगे तक। हाँ क्या हो गया? अच्छा अभी सही है, चलो ओके ओके, हाँ कर लोगे। मैं तो ये सोचा था हरी तो करके लाएगा, हाँ यही सोचा ना तुमने भी। <laughs> ठीक है कोई बात नहीं। अभी दूसरा क्वेश्चन भी मेरे पास तो सॉल्व है, लेकिन मैं आपको क्या करवाता हूँ, लिखवा के करवा देता हूँ। क्वेश्चन नंबर टू सेकेंड, ठीक है जी। ऑनलाइन में कोई बच्चा जिसने ट्राई किया हो और उसका सही था फर्स्ट वाला क्वेश्चन, मैसेज करके बताएं। नो, ठीक है, हाँ जी, हाँ आया मैसेज आया, सही था फर्स्ट। ओके रुचि, ठीक है। X and company suffered a loss of stock due to fire on thirty first March two thousand twenty-two. इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस को आग लगी। From the following information prepare a statement showing the claim for the loss of for loss to be submitted. Okay, claim for the loss, claim बताना है। Purchases for the year two thousand twenty one, आग लगी इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस को, तो क्लोजिंग हमारी कैसे चलती है, इसका मतलब अभी स्टॉक कब का दे रखा है, जनवरी का, तो हमारा financial year sorry accounting year कैसे चलता है, जनवरी से दिसंबर। ओके, तो जनवरी से दिसंबर है तो दो हज़ार इक्कीस तो पिछला साल हो गया ना, तो ये प्रीवियस ईयर की परचेजेस, ये प्रीवियस ईयर की सेल्स, ये करंट ईयर की परचेजेस एक जनवरी से लेकर इकतीस मार्च आग लगने की डेट तक का, सेल्स एक जनवरी से इकतीस मार्च आग लगने की डेट तक, स्टॉक एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस, यस प्रीवियस ईयर का ओपनिंग स्टॉक, और एक जनवरी दो हज़ार बाईस करंट ईयर का ओपनिंग स्टॉक।
प्रीवियस ईयर
ओके जी, करंट ईयर का ओपनिंग को क्या बोल सकते हैं, प्रीवियस ईयर का क्लोजिंग। पिछले साल के ट्रेडिंग में भी काम आ जाएगा और इस बार के ट्रेडिंग में भी काम आ जाएगा। An item of goods purchased in two thousand twenty twenty at a cost of twenty thousand was valued at twelve thousand on thirty-first December two thousand twenty twenty. कौन से स्टॉक का वैल्यूएशन होता है, क्लोजिंग का या ओपनिंग का? क्लोजिंग का होता है, जो वैल्यू आता है वही ओपनिंग में शिफ्ट हो जाता है। ओके, तो इकतीस दिसंबर दो हज़ार बीस, सर ये तो प्रीवियस ईयर के भी पहले वाली बात है, हाँ इकतीस दिसंबर दो हज़ार बीस, लेकिन प्रीवियस ईयर का ओपनिंग स्टॉक बनेगा कि नहीं बनेगा ये? यस। अच्छा, इसका मतलब ये कौन से स्टॉक की बातें हो रही है यहाँ पे?
एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस कह दो चाहे इकतीस दिसंबर दो हज़ार बीस, एक ही बात है। इकतीस दिसंबर स्टॉक जो दो हज़ार बीस का क्लोजिंग स्टॉक होगा वही एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस का क्या होगा, ओपनिंग स्टॉक। ओके, उसके लिए क्या बोल रहे हैं कि उसकी कॉस्टिंग थी बीस हज़ार, उसको वैल्यू कितने पे किया, बारह हज़ार पे। इसका मतलब वो एबनॉर्मल था, डिफेक्टिव था, तो आपने उसको कंसिडर किया कॉस्ट से भी नीचे, कॉस्ट और N R V whichever is lower. तो आपने वही किया कि बीस हज़ार की कॉस्टिंग थी लेकिन बिकने से बारह ही मिलेगा, तो हमने उसको बारह पे वैल्यू कर लिया। कितना कम कर दिया, आठ हज़ार कम कर दिया। कौन से स्टॉक में, छिहत्तर हज़ार आठ सौ। इसका मतलब इसमें से आठ हज़ार ऑलरेडी लेस हो चुका है। अब मैं इसको क्या करने जा रहा हूँ, वापस बढ़ाने जा रहा हूँ। मैं ये मान रहा हूँ कि अगर ये लेस ना किया होता तो हमारा स्टॉक कितना होता। तो चलिए लिखता हूँ मैं यहाँ पे, आप भी साथ साथ लिख सकते हैं। Question number two, working notes. First, कौन सी डेट की बात हो रही है, एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस या इकतीस दिसंबर दो हज़ार बीस। वैल्यू ऑफ स्टॉक इन्होंने दिया कितना, seventy six thousand eight hundred. मैंने नीचे लाइन पढ़ा और देखा कि अच्छा बीस हजार रुपए का स्टॉक कितने पे वैल्यू किया, बारह पे। कितना कम कर दिया गया था, आठ हजार। अगर ये आठ हजार कम ना होते, जो कि हमने राइट ऑफ कर दिए थे, अगर ये आठ हजार कम ना हुआ होते तो आज हमारा स्टॉक कितना वैल्यू होता, eighty four thousand eight hundred. Okay, जिसमें से नॉर्मल कितना होता और एबनॉर्मल कितना। एबनॉर्मल गुड्स की कॉस्टिंग थी बीस हजार, तो बचा नॉर्मल कितना, sixty four thousand eight hundred. इसमें किसी को दिक्कत नहीं। ओके, तो सेवेंटी सिक्स एट हंड्रेड पे वैल्यूड है, आठ हजार उसमें से क्या कर दिया गया, कम कर दिया गया है, तो वापस इंक्रीज कर दो। एटी फोर एट हंड्रेड की कॉस्टिंग का माल है जिसमें दो तरह के आइटम है, एक नॉर्मल है और एक एबनॉर्मल है। एबनॉर्मल की कॉस्टिंग बीस हजार और बाकी बचा नॉर्मल। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Half of these goods, okay, इनका आधा गुड्स क्या कर दिया गया है, हाफ ऑफ these मतलब बीस हजार का आधा कितना होता है, बीस हजार का आधा हाँ, बीस हजार की कॉस्टिंग का आधा दस हजार। दस हजार की कॉस्टिंग का माल आपने कितने में बेच दिया दो हजार इक्कीस में? दो हजार इक्कीस तो प्रीवियस ईयर है, ओके, इस बार प्रीवियस ईयर में ही एबनॉर्मल आइटम की सेल है। और मैंने कहा था जब भी एबनॉर्मल आइटम की सेल होगी हमें अमाउंट के तीन कॉलम, नॉर्मल, एबनॉर्मल और टोटल बनाने होंगे। अच्छा, और बाकी को वैल्यू किया गया कितने पे? चार हजार आठ सौ पे, इकतीस दिसंबर दो हजार इक्कीस को। इकतीस दिसंबर दो हजार इक्कीस कह दो, चाहे एक जनवरी दो हजार बाईस कह दो। ओके ठीक है, अभी देखेंगे, पहले बेचने का काम कर लेते हैं। हाफ ऑफ these goods बेच दिया पाँच हजार दो सौ में इक्कीस में। चलो जी, इसके लिए वर्किंग नोट बनाते हैं। Sale of abnormal item, sale of abnormal item in two thousand twenty one, दो हज़ार इक्कीस में जो आपने एबनॉर्मल आइटम बेचा, कितने की कॉस्टिंग का माल बेचा आपने? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, कितने की कॉस्टिंग का माल? सर आधा, हाँ तो बीस हजार का आधा, दस हजार रुपए की कॉस्टिंग का माल हमने बेचा है। सेल वैल्यू कितना है? सेल वैल्यू पांच हजार दो सौ में बेचा, ओके पांच हजार दो सौ में बेचा, तो नुकसान कितने का हो गया? चार हजार आठ सौ, चार हजार आठ सौ का नुकसान, लॉस ऑन सेल। तीसरा वर्किंग नोट देखा यहां तक, ओके। तीसरा working note, remaining stock, remaining कितना बचा सर? बीस में से आधा बेच दिया तो बचा आधा दस हजार। आधे को कितने पे वैल्यू किया दस हजार को? चार हजार आठ सौ। कितना कम कर दिया उसमें? पांच हजार दो सौ। इसका मतलब ये सिक्सटी थ्री सिक्स हंड्रेड में कितना कम कर रखा है? पांच हजार दो सौ कम कर रखा है या नहीं कर रखा? तो वापस बढ़ा दें नॉर्मल पे लाने के लिए इसको। ओके जी, चार हजार आठ सौ पे वैल्यू कर रखा है, इसका मतलब राइट ऑफ कितना कर दिया गया है? पांच हजार दो सौ। ऐड कर दो सिक्सटी थ्री सिक्स हंड्रेड, कौन सी? एक जनवरी दो हजार बाईस डेट, एक जनवरी दो हजार बाईस कह दो, चाहे इकतीस दिसंबर बोल दो, इकतीस दिसंबर दो हजार इक्कीस। Value of stock, value of stock सिक्सटी थ्री कितना है? Sixty three six hundred. कितना राइट ऑफ करने के बाद? पांच हजार दो सौ राइट ऑफ करने के बाद चार हजार आठ सौ पे वैल्यू किया। ये तो दिमाग लगाना पड़ेगा कि बचा हुआ स्टॉक कितना, दस हजार, दस हजार को कितने पे वैल्यू किया, चार हजार आठ सौ पे, तो इसका मतलब पांच हजार दो सौ राइट ऑफ कर दिए, तो वापस एड बैक कर दो
Sixty eight eight hundred.
Sixty eight eight hundred. इसके दो पार्ट कर देते हैं, नॉर्मल और एबनॉर्मल, जिसमें से एबनॉर्मल की कॉस्टिंग कितनी है, दस हजार। पहले बीस का था, फिर दस हजार की कॉस्टिंग का माल बिक गया, बचा कितना, दस हजार, और नॉर्मल कितना बचेगा, okay sixty eight eight hundred में से अगर दस हजार एबनॉर्मल है तो बाकी बचा fifty eight eight hundred normal. Done. Okay, फिर आगे बढ़ते हैं, लिखा यहां तक। नेक्स्ट नेक्स्ट लाइन क्या बोल रहे हैं,
One fourth of
हाँ, one fourth of the original stock. अच्छा, one fourth of the original stock was sold for rupees two thousand eight hundred in February two thousand twenty two. दो हज़ार बाईस में भी सेल हुई है। हाँ जी, one fourth of original, original कितने रुपए का था Meenal? Original abnormal item, abnormal item original stock बीस हजार का था। यहां पे ध्यान रखना पड़ेगा, ये जो ओरिजिनल स्टॉक मतलब वो किसका रेफरेंस दिया जा रहा है, बीस हजार का। यहाँ पे हमारी गलती क्या होगी, हम दस हजार का ले लेंगे,
सर दस तो आप बेच चुके हैं।
बेच चुके हैं, लेकिन ये बात किसकी कर रहा है, रेफरेंस किसका देना चाह रहा है, बीस हजार का देना चाह रहा है। One fourth of the original stock was sold for rupees two thousand eight hundred in February two thousand twenty two. तो वन फोर्थ ऑफ ओरिजिनल किसका, बीस हजार का वन फोर्थ कितना, पांच हजार। ठीक है, कभी कभी इसकी भावना भी समझनी पड़ेगी, ऑप्शन नहीं है ना अपने पास। अब बातें सिर्फ किसकी चल रही है, एबनॉर्मल की चल रही है, तो ऑब्वियसली लाइन उसके आगे एबनॉर्मल की आएगी। आप आगे पढ़ो, remaining stock valued at sixty percent. अब कम पे किसको वैल्यू कर रहे होंगे, ऑब्वियसली एबनॉर्मल को तो वैल्यू कर रहे हैं, नॉर्मल को तो हम कॉस्ट पे चलते हैं। तो इसलिए आपको समझना होगा इस चीज को कि ये एबनॉर्मल के बारे में ही बातें हो रही है। और बाद में बोला ना with the exception of this item, इसका मतलब अब तक जितनी बातें बोली पैराग्राफ में वो सब एबनॉर्मल आइटम की थी। क्लियर है? ओके, तो ये चीजें तो अपने को समझनी होंगी। क्वेश्चन क्रिएट करने वाला कभी कभी हो सकता है थॉट में उसकी गलती भी हो जाती है, लेकिन उसकी भावना को तो अपने को समझना पड़ेगा ही पड़ेगा। अब one fourth of the original stock, अब ये ओरिजिनल का रेफरेंस किसका देना चाह रहा है वो, बीस हजार का। ओके, उसको कितने पे वैल्यू किया, आ, बेचा सॉरी दो हजार आठ सौ में। तो बेचने की एंट्री कर देते हैं भैया, लिखो, वर्किंग नोट बनाओ। Again sale of abnormal item, Sale of abnormal item in two thousand twenty two. कितने रुपए की कॉस्टिंग का माल? Cost of goods sold. Original stock बीस हजार था, उसका वन फोर्थ कितना? पांच हजार। पांच हजार वाली चीज आपने बेची कितने में? सेल
दो हजार आठ।
दो हजार आठ सौ में। तो नुकसान कितने का हुआ? बाईस सौ रुपए का नुकसान, लॉस ऑन सेल। ओके जी, ये भी रिकॉर्ड कर लिया। अब कितने का स्टॉक बचा है एबनॉर्मल आपके पास?
पाँच हजार, पाँच हजार।
पांच हजार तो बचा है। बीस हजार से चले थे, बीस में से पिछली बार दस बिक गया, बचा दस। हाँ जी, यहाँ पे लिखा भी था दस, और दस में से पांच इस बार बिक गया, बचा कितना?
बचा पाँच।
पांच। पांच हजार रुपए की कॉस्टिंग का माल बचा है। उस पांच हजार की कॉस्टिंग के माल को आप कितने पे वैल्यू कर रहे हैं? बिल्कुल, remaining stock remaining stock was valued at sixty percent of original cost. अब ये वैल्यूएशन आप चाहो तो ट्रेडिंग अकाउंट में दिखा दो, चाहो तो वो third number working note loss of stock में दिखा दो, बताया था मैंने। ओके, तो अपन थर्ड वाले में दिखाते हैं। ओके, कर देंगे। पांच हजार की चीज को आप कितने पे वैल्यू कर रहे हैं? सिक्सटी परसेंट, तीन हजार पे वैल्यू कर रहे हैं। With the exception of this item का इसको छोड़ दे तो जीपी रेट सेम है। स्टॉक बचा कितना लिया? चौबीस हजार। इंश्योरेंस पॉलिसी कितने का है? तीन लाख। तैयार है हमारे वर्किंग नोट, हम क्वेश्चन करने के लिए भी रेडी हैं। चलिए मेन आंसर, हाँ जी main answer, step number one कर लिया क्या आपने? G P rate, first step G P rate होता है। इसके लिए कौन सा अकाउंट बनेगा? ट्रेडिंग अकाउंट, पिछले साल का, for the year ended thirty first December two thousand twenty one. Amount के कितने कॉलम? तीन कॉलम। रीजन, एबनॉर्मल आइटम की सेल हुई है।
हैंग हो रहा है। हाँ जी, कितने कॉलम्स? हाँ जी, पर्टिकुलर्स, फिर उसके बाद नॉर्मल, एबनॉर्मल और टोटल, फिर अगेन पर्टिकुलर्स, फिर उसके बाद नॉर्मल, एबनॉर्मल और टोटल। ओके, सबसे पहले टू ओपनिंग स्टॉक, जरा देखो प्रीवियस ईयर का ओपनिंग स्टॉक कितना है। हाँ सर, अब हमारे वर्किंग नोट में देखने से हो जाएगा। एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस टोटल स्टॉक कितना? Eighty four thousand eight hundred. Okay Abhinav, eighty four thousand eight hundred में एबनॉर्मल कितना है? बीस हजार का, और नॉर्मल है सिक्सटी फोर एट हंड्रेड। लिख देते हैं यहाँ पे eighty four thousand eight hundred में से एबनॉर्मल की कॉस्टिंग बीस हजार और नॉर्मल की costing sixty four eight hundred. Purchases बताओ करंट ईयर की कितनी है? तीन लाख, सॉरी प्रीवियस ईयर की तीन लाख बीस हजार। सारी की सारी नॉर्मल सेल परचेज होगी। फिर सेल्स, सेल्स कितना है प्रीवियस ईयर का टोटल? चार लाख पांच हजार दो सौ। जरा इसमें से देखो एबनॉर्मल आइटम की सेल कितनी है। हाँ सर, ये रहा हमारा second working note. Abnormal item की सेल वैल्यू कितनी? पांच हजार दो सौ, और इसको बेचने पे नुकसान कितना? चार हजार आठ सौ। ओके, तो एबनॉर्मल आइटम की सेल है पांच हजार दो सौ, तो नॉर्मल कितना हो गया? चार लाख रुपए का। ओके, मैंने कहा था जैसे ही एबनॉर्मल आइटम की सेल लिखो उसका लॉस लिख देना, कितने का? चार हजार आठ सौ। ये लो जी लिख दिया। फिर उसके बाद क्या होगा? हाँ जी, स्टॉक लिख दीजिए, by closing stock, by closing stock. Stock कितना है टोटल? सर इसके लिए भी वर्किंग नोट बनाया हुआ है क्या? हाँ सर बनाया हुआ है। एक जनवरी दो हज़ार बाईस कह दो या इकतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस कह दो, कितना? सिक्सटी एट एट हंड्रेड, जिसमें से एबनॉर्मल कितना है? दस हजार।
Sixty eight eight hundred, जिसमें से एबनॉर्मल है दस हज़ार, बाकी बचा कितना? Fifty eight eight hundred. Balance में जीपी आ जाएगा। हाँ जी, टोटल लगा देंगे। और एबनॉर्मल में तो जीपी आएगा नहीं, एबनॉर्मल में तो लॉस हुआ है, तो नॉर्मल के अंदर जीपी कितना आया? Seventy four thousand balancing figure, और टोटल में भी क्या? Seventy four thousand. इसके बाद जीपी रेट कि हम नॉर्मली कितना कमाते हैं। सर नॉर्मल कमाया हमने कितना? सेवेंटी फोर थाउजेंड, और नॉर्मल सेल कितनी है? चार लाख की सेल है। हाँ जी, seventy four thousand divide by चार लाख, एटीन पॉइंट फाइव परसेंट। तो हम सेल्स पे कमाते कितना है? Eighteen point five percent. हाँ जी, कोई दिक्कत हो तो पूछ सकते हैं। Now step number two, value of stock on the date of fire. आग लगने की डेट को स्टॉक कितना था, इसके लिए बनेगा हाँ जी मेमोरेंडम ट्रेडिंग अकाउंट। इसको मेमोरेंडम क्यों बोलते हैं? पूरा साल कंप्लीट होने से पहले बना दिया सर, स्टॉक की कैलकुलेशन के लिए बना है, जीपी नहीं कैलकुलेट हो रहा है। ओके, हमने बस इसको हाँ ऐसा शेप ट्रेडिंग का दे रखा है, बाकी वर्किंग से भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं नॉर्मल। कहाँ से कहाँ तक? इस साल की शुरुआत फर्स्ट जनवरी दो हज़ार बाईस से लेकर, आग कब लगी? इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस को। अमाउंट के अगेन तीन कॉलम बनेंगे। रीजन एबनॉर्मल आइटम की सेल हुई है, तो पर्टिकुलर्स, फिर नॉर्मल, एबनॉर्मल और total. Again particulars, normal, abnormal और टोटल।
ओपनिंग स्टॉक जो पिछली बार का क्लोजिंग होगा वही इस बार का ओपनिंग होगा, fifty eight eight hundred, ten thousand और sixty eight eight hundred, fifty eight eight hundred, ten thousand और sixty eight eight hundred. Okay, purchases एक लाख आठ हजार सारी की सारी नॉर्मल। ओके, करंट ईयर की सेल्स कितनी है? One double two eight double zero. अब इसमें चेक करना पड़ेगा नॉर्मल कितना और एबनॉर्मल कितना। तो मैंने कहा वर्किंग नोट में चलते हैं। Sale of abnormal item in दो हज़ार बाईस, अट्ठाईस सौ में बेचा था और नुकसान कितने का? बाईस सौ रुपये का। तो मैं लिख देता हूँ अट्ठाईस सौ में बेचा था और नुकसान कितने का? बाईस सौ रुपये का। जैसे ही सेल लिखेंगे लॉस लिख देंगे। बताइए बाकी बची सेल कितनी?
एक बीस।
एक लाख बीस हजार। ओके, अब पहले जीपी आएगा या स्टॉक आएगा? अब पहले जीपी आएगा क्योंकि स्टॉक की तो कैलकुलेशन करनी है अपने को। जीपी नॉर्मल पे एक लाख बीस हजार की सेल्स और नॉर्मल पे कमाते कितना है? अट्ठारह पॉइंट पाँच, बाईस हजार दो सौ। बैलेंस में आ जाएगा stock on the date of fire,
Seventy six
stock on the date of fire कितना बताया? सेवेंटी, अच्छा टोटल बताया सिक्सटी नाइन थाउजेंड। ओके, और एबनॉर्मल तो पाँच हज़ार बचा ना।
तीन हजार वैल्यू कराया।
अब वैल्यू भले ही आप तीन हज़ार कर रहे हो अभी, आप चाहें तो यहाँ पे तीन दिखा के दो हज़ार का लॉस यहीं पे दिखा दें, लॉस ऑन वैल्यूएशन, और अगर आप पाँच पे दिखा रहे हैं तो भी करेक्ट है। ठीक है जी, मैंने उस दिन भी बताया था ये वाली चीज़ आपको। हाँ कोई बात नहीं, ये आया नहीं था ना, ये कहाँ गया हुआ था? ओके हाँ जी, अच्छा अच्छा पता चला मैं भी। Stock on the date of fire, अभी अपन ने इतना लिख दिया, अभी अपन लिखेंगे आगे, ठीक है जी, नेक्स्ट में। यहां तक कोई दिक्कत? नो। तीसरा स्टेप, Loss of stock, loss of stock. Okay जी, कैसे आएगा सर ये? Value of stock on the date of fire, आग लगने की डेट को स्टॉक कितना था on the date of fire. उसमें भी दो कैटेगरी है ना, नॉर्मल और एबनॉर्मल। तो नॉर्मल को तो किस पे वैल्यू किया जाएगा? At cost. Normal है sixty nine thousand, inner column में लिखा है अभी अपन ने, और एबनॉर्मल को at sixty percent of cost. तो कॉस्ट है पांच हजार, पांच हजार का सिक्सटी परसेंट कितना?
तीन हजार।
तीन हजार, सेवेंटी टू, कुछ और बोल रहा था ना, हाँ सेवेंटी टू, और इसमें से बचा कितना लिया? Okay ji, value of salvaged goods twenty four thousand, खूब ही बचा लिया, बस फोर्टी एट थाउजेंड का नुकसान। तो बिना कुछ ऐड किए देखो आंसर आ रहा है अभिनव। हाँ जी, लॉस ऑफ स्टॉक, ठीक है जी। स्टेप नंबर फोर, आंसर आ गया, तो स्टेप नंबर फोर नहीं करें फिर,
इसे कर देते हैं।
लिख तो देते हैं। अमाउंट ऑफ क्लेम, क्लेम हाँ प्रोपोर्शनेटली कम नहीं होगा क्या? No, since policy value is, हाँ पॉलिसी वैल्यू कितने का है? तीन लाख का। ओहो, खूब ही पॉलिसी करवाया है, इतना स्टॉक तो रखता ही नहीं है। हाँ, since policy value is greater than value of stock on the date of fire, value of stock on the date of fire, आग लगने की डेट को स्टॉक कितना था? Seventy two thousand, valuation तो यही था ना, सेवेंटी टू थाउजेंड, और उससे ज्यादा पॉलिसी ले रखा है तो एवरेज क्लोज अप्लाई होगा नहीं, तो क्या मिल जाएगा? Hence claim equals to loss of stock. Formula मत लगा देना कि लॉस ऑफ स्टॉक इनटू हाँ policy value divided by stock on the date of fire. पता चले क्लेम लॉस से ज्यादा का क्लेम मांग रहे हो, मैंने पॉलिसी भी तो ज्यादा का करवा रखा था। <laughs> ठीक है, तो लॉस इतना ही मिलेगा भैया, forty eight thousand. Done, okay ji.
बोलो, मुश्किल था क्या? तो फिर किया क्यों नहीं? जी पी रेट गलत आ गया था। क्यों? तीन कॉलम नहीं बनाए थे? बनाए थे फिर भी, फिर कैसे, क्या रीजन रहा?
वो उसी पॉइंट में
वो जी पी रेट में तो उसका कोई इफेक्ट ही नहीं है।
नहीं नहीं वो किसका इतना पार्ट उसमें कर देता।
अच्छा, क्योंकि वो वन फोर्थ वाला जो चीज है वो तो आगे वाले में, मेमोरेंडम वाले में। कोई बात नहीं, अभी क्लियर है ना? अभी क्लियर होना चाहिए बस, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन था। इसके बाद तो ऐसा लगता है इन दो क्वेश्चन के बाद वन और टू ऑलमोस्ट, अगर लास्ट में अगर इन दो क्वेश्चन को रिवाइज कर लिया जाए तो फिर कुछ बचेगा ही नहीं, क्योंकि नॉर्मल एबनॉर्मल भी आ गया, परचेज प्राइस और सेल प्राइस इन्वॉल्व वाला भी आ गया, सब आ गया। ये दोनों क्वेश्चन अपने आप में अच्छे थे। चलिए अब अपने को पढ़ना होगा क्या, claim for loss of profit. तो क्या करें? बिल्कुल, क्योंकि स्टार्ट भी करूंगा तो मतलब नहीं रहेगा। फिर इसका ज़्यादा नहीं है, फिर इसका एक क्वेश्चन थर्ड वाला ये रहेगा। हाँ जी, लॉस ऑफ प्रॉफिट मैंने कहा था कि हाँ इसमें समझाने का नहीं है, इसमें क्या है, स्टेप्स हैं, उनको लर्न कर लेना है और हाँ बस उसी के अकॉर्डिंग फॉलो करना है। हाँ फिर इंश्योरेंस क्लेम चैप्टर खत्म हो जाएगा, फिर नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे, कुछ और देखेंगे, वो भी करेंगे, ठीक है।